तो Delhi में BJP के 42वें स्थापना दिवस के मौके पर हरियाणा के पूर्व वित्त मंत्री Captain Abhimanyu ने Janta TV से खास बातचीत की। Captain Abhimanyu ने कहा कि आज का दिन BJP के हर कार्यकर्ता के लिए विशेष है। PM Modi के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने पार्टी को शीर्ष पर पहुंचाया है। Captain Abhimanyu ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
BJP के वरिष्ठ नेता हरियाणा के पूर्व वित्त मंत्री Captain Abhimanyu हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है। सर, आज Bharatiya Janata Party का 42वां स्थापना दिवस मनाया गया, कितना महत्वपूर्ण सर आप इसको समझ रहे हैं पार्टी के लिहाज से?
किसी भी Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ता के लिए निश्चित तौर पर आज का दिन बहुत ही शुभ है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और भारत की राजनीति के इतिहास में आज का दिन विशेष हो जाता है। उसका कारण है कि इस देश की राजनीति में कांग्रेस ने 75 वर्षों में से 58 वर्ष शासन करने का काम किया। वहां पर जहां कोई विकल्प नहीं दिखाई देता था, Bharatiya Janata Party के हमारे शीर्षस्थ नेतृत्व ने अतीत में आदरणीय डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, श्रद्धेय अटल जी और आडवाणी जी जैसे नेताओं ने इस देश की राजनीति में एक विकल्प स्थापित करने का काम किया, जिसको शीर्ष पर ले जाने का, आज ऊंचाइयों पर ले जाने का काम आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ताओं ने मिलकर संभव किया है। ये विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल बना है और भारत की राजनीति में सबसे अधिक आज चुने हुए जनप्रतिनिधि 18 राज्यों के अंदर सरकार चलाते हुए, केंद्र में सरकार चलाते हुए देश को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। तो आज का दिन Bharatiya Janata Party की स्थापना के तौर पर एक अति महत्वपूर्ण दिन है और देश के इतिहास में एक अति महत्वपूर्ण दिन मैं मानता हूं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जिस तरीके से संबोधन रहा, उन्होंने कई महत्वपूर्ण बातें जो है कहीं ना कहीं जो है अपने संबोधन में, चाहे कार्यकर्ताओं को संबोधित करने की बात हो, परिवारवाद की बात हो, या फिर जो गरीब नागरिक है उनको किस तरीके से आगे बढ़ाना है, किस तरीके से संबोधन को भी देख रहे हैं?
देखिए, देश की राजनीति में कार्यकर्ता आधारित संगठन, विचारधारा को समर्पित संगठन Bharatiya Janata Party के रूप में स्थापित हुआ है। वहीं जो लोकतांत्रिक मूल्यों पर एक चोट करने वाला, जो परिवारवादी सोच है, परिवारवादी विचार है, परिवारवादी तंत्र है, जो कुल तंत्र की राजनीति करने वाले लोग हैं, वो निश्चित तौर पर देश के लोकतंत्र की जड़ों को कमजोर करने का काम करते हैं। और Bharatiya Janata Party के आज के दिन ये माननीय प्रधानमंत्री जी ने कार्यकर्ताओं को संकल्प लेने का आह्वान किया है कि आने वाले समय में हम देश की राजनीति से इस कुल तंत्र को पूरी तरह से समाप्त करते हुए जनतंत्र को मजबूत करेंगे और ये परिवारवादी तंत्र को समाप्त करते हुए सच्चे लोकतंत्र की स्थापना में अपनी भूमिका निभाने का काम करेंगे। जहां जातिवादी और परिवारवादी राजनीति देश के लिए घातक है, वहीं राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रभक्ति और राष्ट्रवाद की राजनीति को स्थापित करने का संकल्प Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ताओं को लेने का आह्वान आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने आज किया है।
तो ये हरियाणा के पूर्व वित्त मंत्री Captain Abhimanyu जी थे जो Janta TV से खास बातचीत कर रहे थे। कैमरामैन चंचल गुप्ता के साथ स्पर्श शर्मा, Janta TV, Delhi.